अगर मालवा जला स्पताल में सत पुलिस चौकी में पदस पुलिस करमचारियों वाज सिविल सर्जन के सुस्त रवहिये से जला स्पताल में आधन मोटर साइकल चोड़ी होने की वारदाते हो रही हैं प्रकाश ने बताया कि उसके चोटे भाई की पतनी की जला स्पताल में डिलिवरी होई थी जिसे देखने के लिए वो जला स्पताल की वाहान पार्किंग में अपनी मोटर साइकल खड़ी कर अपने चोटे भाई की पतनी को देखने वारद में गया एक घंटे बार जब लोट कराया तो देखा कि मोटरसाइकल पार्किंग में नहीं मिली है इसकी सूछना जिला अस्पताल में सत पुलस चौकी में पदस साधिकारी को दी जिस पर चौकी में पदस साधिकारी ने ये कहकर टाल दिया कि हम गारी की निगरानी नहीं रखते और फर्यादी अपनी चोरी की गारी की रिपोर्ट लखाने के लिए तीन दनों से थाना खुद वाली के चकर काट रहा है लेकिन उसकी चोरी की गई गारी की रिपोर्ट अभी तक नखी लिखी गई है पुलस के सुस्त रवये के कारण जिले में आए दिन मोटरसाइकल चोरियां होरे की वारदाते मिल रही हैं और नहीं किसी तरह की विवस्ता है सिविल सर्जरन का भी सोर्ध या नहीं है जैसे वहां चोरो के होस ले बुलंद है कहां के निवासी हूँ कैसे आपकी गारी गई कैसे क्या हैं पूरा मामला सर वो सुसमे डिलेविर थी तो वहां डिलेविर रोगी उनके बाद में रेफर किया हैं तो नहीं पर मेरे देशोटा भई है उसकी गड़ी को नहीं पर अस्पराल सिविल हस्पता में तो इसको यहां पर वर्ति किया मतलब तो फुराज क्या दिले रहां पर बाद मिली हैं तो श्राम को फूरी बाद करें हैं तो वहां पर गए हैं और जारी से क्यानि क्या दोकाल सा और तो डॉस्त पुलिस की तो आपर हमने भोला कि इस तरह हमरी गारी गई। उन्हें भी दारूपी रखी, उन्हें की कि हम उनको पतनी गारी आडी का जिया हम प्रोप जिन को दूसरा मामला देखते हैं। कि इन ने भी सुनवाई किš no कल आप गय तो रिपोड लिखी थी ती माप दुबारा गये जब कल आना इसे बोलाथा पहले तो दुबारा आपकी आपकी कर नहीं होए थी कि नहीं हुए नहीं और नहीं क्या कि पुल लिए तोंगा चैनल वे अब अब हाई थैंक होई दोने अं इसको है उने को पुलिस क्योंने फोर्फ और भी नहीं इसके आवि आप बहुतत भी पता नहीं है